हेलो प्यारे बच्चों, मैं सुधा स्वागत करती हूँ आप सबका आपके अपने चैनल Tayari Online में। आज के इस वीडियो में हम सॉल्व करने वाले हैं वर्कशीट नंबर 21। बच्चों, ये Worksheet class 7 का है, विषय है विज्ञान। विज्ञान में हमें टॉपिक दिया गया है प्राणियों में पादप, जिसमें हमें पढ़ना है दांत के बारे में। यह वर्कशीट 28 सितंबर 2021 का है। बच्चों, हम सभी जानते हैं कि दांत जो है वह अहम भूमिका निभाता है भोजन को चबाने में। सबसे पहले हम भोजन जो है मुख के द्वारा ग्रहण करते हैं और दांत उसे क्या करता है, छोटे-छोटे टुकड़ों में पीस देता है और उसके बाद वह हमारे पेट के अंदर जाता है और शुरू होता है पाचन क्रिया। ठीक है, आगे यहाँ पे क्या कहा गया है वह भी देख लेते हैं। देखिए, भोजन का अंतर्ग्रहण मुख द्वारा किया जाता है। भोजन को शरीर के अंदर लेने की क्रिया को अंतर्ग्रहण कहा जाता है। किसके अंदर लेने की क्रिया को? शरीर के अंदर, मुख के द्वारा ही वह हमारे शरीर के अंदर जाता है। भोजन दांतों की मदद से छोटे-छोटे टुकड़ों में पीस दिया जाता है। यह भोजन के पाचन एवं आसान अंतर्ग्रहण में मदद करता है। जब भोजन छोटे-छोटे टुकड़ों में पीस जाता है बच्चों, तो वह पचने में आसान होता है। इसीलिए कहते हैं माता-पिता हमारे कि हमें भोजन को आराम से चबा चबा करके करना चाहिए, जिससे भोजन को पचने में आसानी होती है। आगे दिया गया है दांतों के प्रकार और उनके कार्य। तो यहाँ देखिए, आप इमेज में देख रहे होंगे, ये हमारे दांत हैं। ठीक है, और इसके भी कई प्रकार हैं और सबके कार्य जो हैं वो अलग-अलग हैं। तो पहला है कृंतक। कृंतक का काम होता है कर्तन एवं दंशन करने वाला दांत। जब हम भोजन को ग्रहण करते हैं तो हम क्या करते हैं, काटते हैं। तो जो हमारे आगे के ये दांत होते हैं, यहाँ पे देखिए कृंतन दंत को भी बना दिया गया है। हमारे आगे के दांत जो हैं वह चीज़ों को काटने में मदद करता है। दूसरा है रदनक, चीरने एवं फाड़ने वाले दांत होते हैं ये। तो यहाँ देखिए रदनक दांत इस तरीके का होता है। यह किसी भी चीज़ को चीरने और फाड़ने में हमारी मदद करता है। अग्रचर्वणक दांत ये होता है, ये हमारी मदद करता है भोजन को छोटे-छोटे टुकड़ों में पीसने में। उसके बाद आता है चर्वणक, चौथा है, यह चबाने और पीसने में और भी पतला करने में हेल्प करता है हमारी।
तो इन चार प्रकारों को आपको ध्यान रखना है। पहला है कृंतक, दूसरा है रदनक, तीसरा है अग्र चर्वनक और चौथा हमारा है चर्वनक। ठीक है, अब चलिए दांतों से संबंधित कुछ मज़ेदार बात भी देखें। हमारे मुख में लाला ग्रंथि होती है जो लाला रस यानी लार का स्राव करती है। जब हम भोजन अपने मुंह में लेते हैं तो उसमें लार जो है वह घुल करके क्या कर देता है, उसे सॉफ्ट बना देता है और हमारा दांत उसे आसानी से पीस देता है। अब देखिए, लाला रस भोजन में उपस्थित मंड को शर्करा में बदल देता है। जब भी आप सूखी रोटी खाते हैं बच्चों तो उसे बहुत देर चबाने के बाद वह रोटी कैसी लगने लगती है, मीठी लगने लगती है। ठीक है, वह क्यों लगती है? तो लार में जो शर्करा होता है उसकी वजह से वो ऐसा लगता है। यदि हम कुछ समय ले लिए रोटी का एक टुकड़ा चबाते हैं तो इसका अनुभव कर सकते हैं। जब लार ठीक से मिश्रित हो जाती है तो रोटी का स्वाद मीठा हो जाता है। जैसा कि पहले ही मैंने आपको इसका एग्जाम्पल दे दिया था और यहाँ पर भी उसी एग्जाम्पल का प्रयोग किया गया है। आप चाहें तो इसे घर में करके देख सकते हैं। अब हमें दांतों की देखभाल के बारे में भी सोचना चाहिए, क्योंकि अगर हमारे दांत नहीं होंगे बच्चों तो हम कैसे खाना खाएंगे, कैसे चबा पाएंगे। तो देखिए, प्रतिदिन हमें कम से कम दो बार ब्रश या दातून से दांत साफ करना चाहिए और कुछ भी खाने के तुरंत बाद कुल्ला करना चाहिए। ठीक है, इससे हमारे दांत में गंदगी नहीं फंसेगी और हमारा दांत जो है वह साफ और सुरक्षित रहेगा। अब चलिए प्रश्नों को देखते हैं। पहला प्रश्न हमारा है, भोजन करते समय हमें इसे ठीक से क्यों चबाना चाहिए? तो बच्चों, भोजन करते समय हमें इसे ठीक से इसलिए चबाना चाहिए ताकि भोजन आसानी से पच सके। ठीक है बच्चों, अगर हम भोजन को अच्छे से नहीं चबा के करेंगे तो पचने में क्या होगा, परेशानी होगी, भोजन अच्छे से पचेगा नहीं तो हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम जो है वह खराब हो जाएगा। इसीलिए हमें भोजन को अच्छे से चबा के खाना चाहिए। तो इस प्रकार आप पहले प्रश्न का उत्तर लिखें। दूसरा प्रश्न हमारा है, हम अपनी दांतों की देखभाल किस प्रकार कर सकते हैं? तो यहाँ पर आपने देखा कि हम अपनी दांतों का देखभाल किस प्रकार कर सकते हैं। हमें प्रतिदिन कम से कम दो बार ब्रश करना चाहिए। ब्रश या अगर आप दातून करते हैं तो दातून कर सकते हैं। उसके बाद अगर आप कुछ खाते हैं तो तुरंत बाद कुल्ला कर लीजिए। ठीक है, इससे भी आपके या हमारे दांत सुरक्षित रहेंगे। तो इस प्रकार हमें अपने दांतों को सुरक्षित रखना है। आप यहाँ से ही इसका उत्तर लिख सकते हैं, प्रश्न संख्या दो का उत्तर। ठीक है, तीसरा प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से प्रत्येक का एक कार्य लिखें।
पहला है लाला ग्रंथि। लाला ग्रंथि का क्या कार्य होता है बच्चों? यह लार को स्रवित करता है, ठीक है। तो इसका उत्तर आप यहाँ से लिख सकते हैं कि लाला रस का स्राव लार ग्रंथि से होता है या लाला ग्रंथि से होता है, ठीक है। दूसरा है आपका चर्वणक। चर्वणक का क्या कार्य हमने पढ़ा? तो चर्वणक जो है वह किस में मदद करता है? चबाने, भोजन को चबाने एवं पीसने में। यहाँ से लिख सकते हैं आप इसका उत्तर। उसके बाद है रदनक। रदनक के बारे में भी हम पढ़ लेते। तो बच्चों रदनक का काम जो है वह चीरने एवं फाड़ने में होता है, ठीक है। उसके बाद है लार। लार क्या करता है? वह हमारे भोजन में घुल जाता है और उसे सॉफ्ट बना देता है, क्योंकि उसके अंदर मौजूद होता है शर्करा, ठीक है। जिस वजह से जब आप कुछ देर तक उस भोजन को चबाएंगे तो उसका स्वाद जो है वो मीठा हो जाएगा। उसका स्वाद मीठा होता है शर्करा की वजह से। तो बच्चों ये था आज का Worksheet. Worksheet आपको कैसा लगा कमेंट करके बताना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं आपसे अगले Worksheet में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।